सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कंप्लीट कैसे इस fire boltt talk go smart watch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स जो है कैसे यूज़ कर सकते हैं, स्मार्ट वॉच को कंप्लीट कैसे यूज़ कर सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो चलिए फटाफट स्मार्टफोन से कनेक्ट करते हैं, देखते हैं कंप्लीट कैसे सभी फीचर्स को यूज़ करना है। तो सबसे पहले कनेक्ट करने से पहले कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पे आपको दा फिट करके डी ए फिट करके ये ऐप है, इसको इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। सो इसको मैंने यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल कर लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में यहाँ पे जो है आपके फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, आपके फ़ोन में लोकेशन ऑन होना चाहिए, आपके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, वॉच में भी एक सेटिंग जो है ऑन होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे हम आ जाते हैं, यहाँ पे स्लाइड डाउन करते हैं, यहाँ से हम सेटिंग्स में जाते हैं। सेटिंग्स में यहाँ पे हम स्क्रॉल करते हैं ऊपर, यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन का एक ऑप्शन है। तो ये फ़ोन वाला ऑप्शन अगर ऑफ रहता है तो आपको इसको ऑन कर देना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से फ़ोन वाला ऑप्शन जो है ऑन होना चाहिए, तभी जो है कनेक्ट आप अच्छे से कर पाएंगे एंड कॉलिंग फीचर्स का यूज़ कर पाएंगे। सो कनेक्ट करने से पहले इस सभी चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, ये ऐप हमने डाउनलोड कर लिया है, ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से ऐप ओपन होगा। यहाँ पे अपना प्रोफाइल सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे राइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑलो पे क्लिक करना है, ठीक है। ये ध्यान से आपको ऑलो ही करना है, डोंट ऑलो आपको नहीं करना है, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे ऊपर में ऑलो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से बीच वाले ऑप्शन में चले जाना है, जो ये स्मार्ट वॉच का ऑप्शन है, यहाँ पे हम आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऐड ए डिवाइस का ऑप्शन है, ठीक है। तो ऐड ए डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सर्च होगा एंड सर्च करके यहाँ पे आ गया है फायर बोल्ट जीरो नाइन थ्री, ये हमारा स्मार्ट वॉच है। एंड यहाँ पे हम कुछ इस तरीके से क्लिक करते हैं एंड क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कनेक्टिंग हो रहा है एंड अभी हमारा स्मार्ट वॉच वाइब्रेट भी होगा। सो देख सकते हैं वाइब्रेट हुआ एंड यहाँ पे हमारा स्मार्ट वॉच जो है स्मार्टफोन से कनेक्ट हो गया है। लेकिन अभी भी देख सकते हैं ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हुआ है, तो हमें ब्लूटूथ से कनेक्ट करना होगा। सो पहले तो आपको कुछ सेकेंड वेट वेट करना है, पाँच से दस सेकेंड। अगर डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होता है तो आपको मैनुअली जाके कनेक्ट करना होगा, वो भी दिखा देता हूँ कैसे करना है। सो देख सकते हैं अभी तक जो है फ़ोन के ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हुआ। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको ब्लूटूथ सेटिंग में जाना है, ठीक है। सो यहाँ से हम ब्लूटूथ सेटिंग में आ जाते हैं एंड यहाँ से आपको ब्लूटूथ सर्च करना है, ठीक है। यहाँ से हम सर्च कर लेते हैं, यहाँ पे सर्च हो रहा है। सो अवेलेबल डिवाइसेस में यहाँ पे हमारा फायर बोल्ट जो स्मार्ट वॉच है वो आएगा। सो यहाँ से हम वेट कर लेते हैं एंड इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है जो मैंने बताया सेटिंग में जाके एंड ये जो फ़ोन वाला ऑप्शन है देख सकते हैं फिर से ऑफ हो गया है। सो ये चीज़ आपको ध्यान रखना, ये हो सकता है ये अपने आप ऑफ हो जाए, तो यहाँ से जाके आपको ऑन करना है, ठीक है। तो ये फ़ोन वाले ऑप्शन को कुछ इस तरीके से ऑन करना है, तभी जो है ब्लूटूथ से कनेक्ट कर पाएंगे एंड कॉलिंग फीचर्स का यूज़ कर पाएंगे।
सो कुछ इस तरीके से हमने ऑन कर दिया है फ़ोन वाले ऑप्शन को। यहाँ से हम थोड़ा सा वेट करते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं ऑन करने के बाद fire bolt zero nine three phone करके आ गया है एंड इस पर हमें क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। एंड ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट कर लेना है मैनुअली कुछ इस तरीके से, तभी जो आप कंप्लीट कॉलिंग फीचर्स का यूज़ कर पाएंगे। सो यहाँ से आगे यहाँ से पेयर पे हम क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हैं fire bolt zero nine three phone ये हमारा कनेक्ट हो गया है स्मार्ट स्मार्टफोन के ब्लूटूथ से। सो कुछ इस तरीके से ब्लूटूथ से भी आपको मैनुअली कनेक्ट कर लेना है, तभी आप कंप्लीट फीचर्स का यूज़ कर पाएंगे। अब बात करते हैं और फीचर्स आगे आप कैसे यूज़ कर पाएंगे। सो यहाँ पे देख सकते हो वॉच फेसेस का ये ऑप्शन है, ठीक है, वॉच फेसेस का ऑप्शन है। यहाँ पे सबसे पहले एक एडिट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो इस एडिट वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से, उसके बाद यहाँ पे सबसे लास्ट में आना है यहाँ पे, ठीक है, सबसे लास्ट में आना है। यहाँ पे चूज़ फ्रॉम एल्बम का ऑप्शन है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं चूज़ फ्रॉम एल्बम पे, उसके बाद आपको फ़ोटोज़ में चले जाना है, फ़ोटोज़ में या गैलरी में चले जाना है। वहाँ से जो भी फ़ोटो आपको वॉच पे सेट करना है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है, खुद का फ़ोटो जो भी अगर आप सेट करना चाहते हो तो सिलेक्ट करके यहाँ से आप अपने हिसाब से क्रॉप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से ऊपर में राइट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो नीचे में ऑप्शन है टाइम पोजीशन। तो देख सकते हो टाइम ऊपर है, तो यहाँ से हम इसको नीचे भी कर सकते हैं, बिलो पे क्लिक कर देंगे, डन कर देंगे तो नीचे आ जाएगा। टाइम के ऊपर हमें क्या रखना है, तो टाइम के ऊपर कुछ नहीं रखना है तो हम क्लोज कर सकते हैं। टाइम के नीचे अगर डेट रखना है तो यहाँ से डन कर देते हैं कुछ इस तरीके से सिलेक्ट करके। एंड यहाँ से आप टाइम का कलर भी जो है चेंज कर सकते हो, तो अभी हम वाइट रखते हैं। उसके बाद आपको ऊपर में सेव पे क्लिक कर देना है। सो कुछ इस तरीके से हमें सेव पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे देख सकते हो स्विचिंग बैकग्राउंड स्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ पे one percent, two percent and ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा हमारा ये खुद का फ़ोटो जो है वॉच पे सेट हो जाएगा स्मार्ट वॉच पे। एंड कुछ इसी तरीके से आप भी खुद का फ़ोटो सेट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी फास्ट जो है यहाँ पे हमारा खुद का फ़ोटो जो है स्विच हो रहा है, सेट हो रहा है। तो ये सेटअप काफ़ी फास्ट हो रहा है, सो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट होने वाला है एंड हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट होते ही हमारा खुद का फ़ोटो कुछ इस तरीके से काफ़ी इजीली जो है स्मार्ट वॉच पे सेट हो चुका है। सो कुछ इस तरीके से आप खुद का फ़ोटो वगैरह वॉच पे सेट कर सकते हो। एंड कुछ वॉच फेसेस जो है आप वॉच से भी चेंज कर सकते हो, जैसे क्लिक करके रखते हो वॉच पे। सो कुछ इस तरीके से कुछ वॉच फेसेस आप वॉच से ही सेटअप कर सकते हो। अब बात करें और वॉच फेसेस आप कैसे सेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आना है, वॉच फेसेस में आपको स्लाइड करना है, लास्ट में जाना है। लास्ट में जाने के बाद यहाँ पे फेस गैलरी का एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं काफ़ी सारे वॉच फेसेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे आपको, अलग-अलग तरीके के जो कि सेट कर सकते हो। सो ये इंटरनेट के थ्रू कुछ इस तरीके से लोड होता है। सो यहाँ पे आपको हंड्रेड प्लस जो है वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो जो भी आपको सेट करना है, सो सपोज एक अगर आपको मैं सेट करके दिखा दूँ, यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे वॉच फेसेस हैं। तो अगर मुझे ये सेट करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा।
यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूँगा एंड ये सेटअप होना स्टार्ट हो गया है। इतना करते ही सेटअप होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो परसेंट है एंड ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा हमारा ये ये जो वॉच फेसेस है ये वॉच पे सेट हो जाएगा। सो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो कोई भी वॉच फेसेस आप जिस तरीके से मैं सेट कर रहा हूँ कंप्लीट कुछ इस तरीके से जो है आप भी सेटअप कर सकते हो। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं, देख सकते हो काफ़ी क्विक जो है वॉच फेसेस सेट होता है इस वॉच में। सो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड परसेंट होने ही वाला है। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो हंड्रेड परसेंट होते ही ये वॉच फेसेस जो है यहाँ पे सेट हो चुका है। सो वॉच फेसेस का तो कंप्लीट कुछ इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। बाकी आप कोई भी कुछ वॉच फेसेस, चार पांच वॉच फेसेस जो आप वॉच से ही कुछ इस तरीके से चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया वॉच फेसेस के बारे में। अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन जो है नोटिफिकेशंस का। सो अगर हम नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पे फ़ोन वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है अगर कॉलिंग फीचर्स का यूज़ करना है, कॉलिंग का नोटिफिकेशन चाहिए तो। एंड यहाँ से जो भी परमिशन मांगेगा आपको ऑलो कर देना है। उसके बाद यहाँ से ऐप्स का आपको जो भी मैसेजेस वगैरह नोटिफिकेशन चाहिए, जो भी एप्लीकेशन सोशल मीडिया का, वो यहाँ से ऑन करना है। सपोज़ अगर मुझे व्हाट्सएप का चाहिए तो मैं यहाँ से व्हाट्सएप का ऑन करूँगा। एंड फर्स्ट टाइम जब आप करेंगे तो यहाँ पे एक एनेबल करने के लिए बोलेगा, तो आपको एनेबल पे क्लिक करना है। यहाँ से सेटिंग ऑप्शन सेटिंग ओपन होगा जिसमें आपको da fit app को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से नोटिफिकेशन को ऑलो कर देना है आपको कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको फिर से बैक आ जाना है ऐप पे एंड यहाँ पे देख सकते हैं अब जो है हमारा व्हाट्सएप का ऑन हो गया है। एंड फिर से एक बार हम नोटिफिकेशन में जाएंगे एंड व्हाट्सएप वाले ऑप्शन को एक बार ऑफ करेंगे एंड फिर से बैक आएंगे, फिर से नोटिफिकेशन में जाएंगे एंड फिर से एक बार व्हाट्सएप वाले ऑप्शन को जो है ऑन कर देंगे एंड फिर से हम बैक आ जाते हैं। एंड अब जो है हम calling feature and WhatsApp notification का एसेस कर सकते हैं। एंड अगर आपको इंस्टाग्राम का चाहिए तो वो भी ऑन कर सकते हो, कुछ इस तरीके से फेसबुक का चाहिए, ट्विटर का चाहिए, वो सब भी यहाँ से ऑन कर सकते हो। सो अभी आपको फ़ोन का एंड व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का मैं यूज़ करके एक बार दिखाता हूँ। सो मैं एक दूसरे फ़ोन से जो है इस फ़ोन पे व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन सेंड करता हूँ। सो मैंने एक दूसरे फ़ोन से नोटिफिकेशन सेंड कर दिया इस फ़ोन पे। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो फ़ोन पे रिसीव हो गया है एंड हमारे वॉच पे भी रिसीव हो गया है, लेकिन स्क्रीन नहीं हुआ है, ऑन नहीं हुआ है, जस्ट वाइब्रेट हुआ है। सो अगर यहाँ से हम क्लिक करके ऑन करते हैं तो देख सकते हो स्क्रीन पे ही यहाँ पे हमारा मैसेज शो हो रहा है। एंड अगर हम बैक आते हैं फिर से अगर नोटिफिकेशन को व्यू करना है तो यहाँ से स्लाइड अप करना है एंड यहाँ से कंप्लीट जो है जो भी व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन होगा या फिर जो भी एप्लीकेशन का आप ऑन करेंगे तो यहाँ से आप व्यू कर सकते हो। एंड क्लियर ऑल पे क्लिक करके यहाँ से मैसेजेस वगैरह डिलीट भी कर सकते हो। तो ये सिर्फ वॉच से ही डिलीट होगा, आपके फ़ोन से डिलीट नहीं होगा। सो कुछ इस तरीके से मैसेजेस का हो गया। एंड एक बार आपको कॉलिंग का बता दूं। सो मैं एक दूसरे स्मार्टफोन से जो है कॉल कर रहा हूँ इस स्मार्टफोन पे एंड अभी देखेंगे कॉलिंग फीचर्स जो है आप कैसे यूज़ कर सकते हो। सो मैंने कॉल कर दिया एक दूसरे स्मार्टफोन से। सो यहाँ पे देख सकते हैं कॉल आ गया है एंड यहाँ पे देख सकते हो रिंग भी हो रहा है। सो कुछ इस तरीके से कॉल आएगा, यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो या रिसीव कर सकते हो या रिजेक्ट कर सकते हो। सो यहाँ से अगर आप रिसीव कर लेते हो कुछ इस तरीके से, सो यहाँ से हमने रिसीव कर लिया।
सो यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा लेट रिसीव हुआ, यहाँ पे देख सकते हो रिसीव हो गया। उसके बाद यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो कॉल को कुछ इस तरीके से। यहाँ से जो है कॉल को फ़ोन पे ट्रांसफ़र कर सकते हो एंड फिर से जो है आप वॉच पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। यहाँ से स्पीकर का वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो, यहाँ से रिजेक्ट भी कर सकते हो। सो कुछ ये हो गया नोटिफिकेशन का एंड कंप्लीट कॉलिंग का। आगे बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो एक अलार्म का ऑप्शन है नोटिफिकेशन के नीचे, तो अलार्म वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ से आप कंप्लीट अलार्म सेट कर सकते हो, ठीक है, अपने हिसाब से। उसके बाद बात करें तो एज ए शटर बटन भी आप स्मार्ट वॉच को यूज़ कर सकते हो। सो अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से, वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ से हमारे स्मार्टफोन का कैमरा ऑन हो जाएगा एंड हम वॉच को एज ए बटन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फोटो क्लिक होना जो है स्टार्ट हो जाएगा। सो कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। एंड फेवरेट कॉन्टैक्ट्स का एक ऑप्शन है, सो यहाँ पे क्लिक करके एंड ऐड पे क्लिक करके जो है आप कॉन्टैक्ट वगैरह कुछ ऐड कर सकते हो जो कि आपके स्मार्ट वॉच में शो होगा। ऐड कैसे करना है, सो आपको ऐड पे क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। यहाँ से आपके सारे कॉन्टैक्ट्स आ, आ जाएंगे। जो भी सेट करना है उसके ऊपर सिंपली आपको सिलेक्ट कर लेना है। ऊपर में डन वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, डन कर देना है एंड यहाँ पे आपका नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है एंड अपलोडिंग होगा कुछ इस तरीके से जो है कंप्लीट यहाँ पे देख सकते हो एंड हंड्रेड परसेंट होते ही हमारा ये कॉन्टैक्ट जो है हमारे वॉच में सेट हो जाएगा। सो, कुछ इस तरीके से आप कॉन्टैक्ट का कंप्लीट यूज़ कर सकते हो। एंड बैक आते हैं हम फिर से, यहाँ पे देख सकते हो अदर्स का ऑप्शन है। अदर्स वाले ऑप्शन में अगर हम जाते हैं यहाँ से, तो यहाँ से फाइंड माई डिवाइस का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो स्मार्ट वॉच हमारा रिंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से रिंग होगा। अभी के लिए ऑफ करते हैं। यहाँ पे टाइम फॉर्मेट आप चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप म्यूज़िक कंट्रोल ऑप्शन को आप ऑन कर सकते हो। यहाँ से जो आप लैंग्वेज सेट कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको देख सकते हो कुछ ये लैंग्वेज देखने के लिए मिलता है। इसी के साथ बात करते हो यहाँ से ऑटो लॉक, जो ये स्क्रीन है अभी मैंने ऑन किया एंड अभी पाँच सेकेंड सेट है, तो ये पाँच सेकेंड में जो है डिस्प्ले ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। सो कुछ इस तरीके से। सो इसको आप बढ़ा भी सकते हो, यहाँ से दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस सेकेंड तक कर सकते हो। यहाँ से आप वॉच को रीसेट कर सकते हो। यहाँ तो यहाँ से quick view rise to wake feature, मतलब कुछ इस तरीके से अगर मैं वॉच को करता हूँ तो ये ऑन हो जाता है सेंसर्स के थ्रू। तो इस चीज़ को आप ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। एंड कंप्लीट वेदर अपडेट को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो एंड यहाँ से अपना सिटी भी सिलेक्ट कर सकते हो जिस सिटी का आप वेदर देखना चाहते हो। सो यहाँ से कंप्लीट आपको सर्च कर लेना है सिटी को एंड यहाँ से ऑप्शन में आ जाएगा, आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ से ये चीज़ को आप सेटअप कर सकते हो। बैक में आते हैं तो यहाँ पे एक अपग्रेड का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करके आपको अपडेट चेक करते रहना है, कोई अपडेट आता है तो अपडेट कर लेना है। सो ये तो हो गया कंप्लीट ऐप से कनेक्ट करके आप कैसे यूज़ कर सकते हो। अब स्मार्ट वॉचेस में कुछ फीचर्स आप कैसे यूज़ कर सकते हो। सो अगर यहाँ से आप स्लाइड डाउन करते हो तो कुछ फीचर्स आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, ब्राइटनेस वगैरह एडजस्ट कर सकते हो, बैटरी परसेंटेज देख सकते हो। एंड यहाँ से आप सेटिंग में जा सकते हो। सेटिंग में stop watch, alarm, timer, menu view change कर सकते हो, ब्राइटनेस, फ़ोन ऑन ऑफ कर सकते हो, वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो एंड कुछ फीचर्स कंप्लीट कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। वहीं बात करें तो जैसे कि यहाँ से आप मैसेजेस देख सकते हो, यहाँ से आप स्टेप्स स्टेप्स पे क्लिक करते हो तो स्टेप्स डिस्टेंस कैलोरीज काउंट देख सकते हो। यहाँ से आप स्लीप मॉनिटरिंग का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से स्पोर्ट्स मोड का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से आप कॉलिंग फीचर्स का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि यहाँ से आप रिसेंट कॉल्स देख सकते हो, यहाँ से डायरेक्ट कॉल डायल कर सकते हो। यहाँ से कॉन्टैक्ट्स में अगर आप जाते हो तो यहीं जो कॉन्टैक्ट आप सेव करोगे वो शो होगा, यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक करके कॉल भी कर सकते हो। वहीं बात करें तो यहाँ से वॉइस असिस्टेंट का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से हेल्थ रिलेटेड फीचर्स यूज़ कर सकते हो, वेदर अपडेट यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप as a shutter button use कर सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, ब्रीथ एक्सरसाइज कर सकते हो। वहीं अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो तो मेनू ओपन हो जाता है, मेनू में भी वही सारे फीचर्स कुछ हैं जो आप यूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ से आप एक्स्ट्रा फीचर जो है वो गेम देखने के लिए मिल जाता है। सो यहाँ पे कंप्लीट कुछ इस तरीके से क्लिक करके आप गेम का भी यूज़ कर सकते हो। सो कुछ इस तरीके से आप जो है गेम को प्ले कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो कम बात करें जो साइड बटन है, अगर आप इसको प्रेस करके रखते हो कुछ इस तरीके से, तो कुछ इस तरीके से हम प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ से अगर आप राइट पे क्लिक कर दोगे तो पावर ऑफ हो जाएगा। एंड डिस्प्ले को भी ऑन ऑफ करने के लिए कुछ इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो कंप्लीट इस fire boltt talk go smart watch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कुछ इस तरीके से कंप्लीट सेटअप कर सकते हो एंड यूज़ कर सकते हो। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा।